जी प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे आपसे हम chapter number 10 heat and temperature के ऊपर। Heat and Temperature के जो एक्सरसाइज में मौजूद mcqs हैं उनको हल कर लेते हैं। और mcqs की तरफ जाने से पहले प्यारे बच्चों, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक को फॉलो कर सकते हैं, जिससे आप तमाम बुक की वीडियोस देख सकते हैं अपने इस, अ, class 7 science की। तो प्यारे बच्चों, अगर हम पहले सवाल की तरफ जाएं तो यहाँ पर सवाल ये किया जा रहा है, the degree of hotness और कोल्डनेस इज़ कॉल्ड, यानी किसी भी चीज़ का ठंडपन जो है या फिर उसकी जो गर्मी है क्या कहलाती है? Thermal contraction, thermal expansion, temperature या फिर हीट। तो प्यारे बच्चों, इसका जवाब आपको पेज नंबर 121 पे मिलेगा, जिसमें यहाँ पर ये लाइन आपको अब नज़र आ रही है, the degree of hotness and coldness of an object is called temperature. तो प्यारे बच्चों, पहले सवाल का जवाब क्या होगा? Temperature. Option C is the right answer. C पे आप सब टिक लगा लें। उसके बाद सवाल किया जा रहा है जी, the bulb of the thermometer is filled with, जो बल्ब होता है थर्मोमीटर का उसके अंदर क्या होता है? जिस तरह आपको ये तस्वीर नज़र आ रही है, इसमें आप जो है देख सकते हैं, तो इनके अंदर क्या जो है फिल्ड होता है। तो आपको लिखा हुआ है कि इसमें या तो अल्कोहल डाली जा सकती है या फिर नीचे लिखा हुआ है कि मरकरी डाली जा सकती है। इसके अलावा वैसे एक और लिक्विड होता है, मैं आपको बताता हूँ, that is bromine bromine water, या आप सिंपली इसको ब्रोमीन भी कह सकते हैं। इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं बी आर से। लिहाजा अल्कोहल, मरकरी या ब्रोमीन जो है वो इन बल्ब ऑफ अ थर्मोमीटर में डाले जा सकते हैं। फिर जैसे ही हीट लगती है ना इनको यहाँ पर, तो ये फिर एक्सपैंड करता है लिक्विड जो होता है, तो वो फिर डेफिनेटली ऊपर की तरफ मूव करता है, जिससे हमें Temperature का अंदाज़ा हो जाता है। इस अमल को एक्सपेंशन कहते हैं। अगर हम सवाल की तरफ देखें तो सवाल ये किया जा रहा है कि the bulb of thermometer is filled with, किससे फिल्ड होगा? देखो यहाँ पे ऑयल लिखा हुआ है, अल्कोहल लिखा हुआ है, वाटर लिखा हुआ है और सॉल्ट लिखा हुआ है। तो मैंने आपको तीन लिक्विड्स बताए थे, अल्कोहल, मरकरी और ब्रोमीन। तो लिहाजा अल्कोहल हमें यहाँ पे नज़र आ रहा है, तो लिहाजा B option is the right option. तो आप सब बच्चे जो हैं बी पे टिक लगा लें। उसके बाद प्यारे बच्चों सवाल किया जा रहा है, Centigrade scale is also called, centigrade scale को और क्या कहते हैं? याद रखिएगा सेंटीग्रेड स्केल को हम सेल्सियस स्केल भी कहते हैं। केल्विन स्केल के बारे में बातें होंगी, फ़ारेनहाइट स्केल भी होता है, एब्सोल्यूट स्केल और केल्विन स्केल काफ़ी मिलता जुलता स्केल है। बहरहाल जो सेंटीग्रेड स्केल है उसको हम सेल्सियस स्केल कहेंगे। आप ये कह सकते हैं, जिस तरह मैं लिख रहा हूँ 25, ठीक है, 25 डिग्री सेल्सियस, तो ये सी रिप्रेजेंट करता है सेल्सियस को।
तो लिहाजा D option is the right option for this question. उसके बाद सवाल किया जा रहा है the temperature of boiling water in centigrade is called, यानी कि जो बॉइलिंग वाटर सेंटीग्रेड में Temperature क्या होता है। तो मुख्तलिफ लिक्विड्स का प्यारे बच्चों मुख्तलिफ बॉइलिंग पॉइंट्स होता है, लेकिन मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि पानी किस Temperature पे बॉयल करता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो पानी जो है वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे बॉयल करता है, तो ये आपने याद रखना है, ठीक है। हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे जो है वो पानी बॉयल करता है। उसके बाद सवाल किया जा रहा है जी the temperature of melting ice in Fahrenheit scale. अच्छा, अब इसमें मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ कि आप डिग्री को सेल्सियस में, फ़ारेनहाइट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, ये एक मेथड होता है। तो प्यारे बच्चों वो मेथड ये है कि आप सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट कर सकते हैं या फिर फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में। अब आपको पता है कि मेल्टिंग ऑफ आइस जो है वो आपको मैंने बताया है कि कितने पे होती है, ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे आइस मेल्ट करती है। ये आपको नहीं पता होगा लेकिन आज मैंने आपको बता दिया। अब देखो यहाँ पे क्या वैल्यू प्लेस करूँगा, ज़ीरो डिग्री। तो हम ऐसा करते हैं कैलकुलेटर की मदद से इसको कर लेते हैं। तो प्यारे बच्चों ये मैंने फार्मूला यहाँ पेज पे भी लिख लिया है। अब हम ऐसा करते हैं वैल्यू प्लेस करते हैं। आपको पता है कि आपको ये तो पता होना चाहिए ना कि आइस मेल्ट कब होती है। तो आइस जो है वो मेल्ट होती है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे। तो लिहाजा हम ऐसा करते हैं कि हम जो डिग्री की वैल्यू है वो पुट इन कर लेते हैं। तो nine over five as it is आ जाएगा और ब्रैकेट में यहाँ मैं क्या लिख लूँगा, ज़ीरो, यहाँ पे लिख लूँगा मैं थर्टी टू, और डेफिनेटली जब मैं ज़ीरो प्लस करूँगा थर्टी टू में तो मेरे पास आंसर क्या आएगा, डेफिनेटली मेरे पास आंसर थर्टी टू ही आएगा। और नेक्स्ट स्टेप क्या होगा कि मैं मल्टीप्लाई करूँगा नाइन को थर्टी टू के साथ। तो प्यारे बच्चों इस वक्त आपको स्क्रीन पे थोड़ा सा लाइट नज़र आ रही है, तो बहरहाल ये देख लें आप। आ, इस पे क्या करना है, आपने थर्टी टू को मल्टीप्लाई करना है किससे, नाइन से। तो आपके पास जो आंसर आएगा टू एटी एट आएगा। तो इसका आंसर क्या आ गया, टू एटी एट, ठीक है। अब आपने टू एटी एट को किससे डिवाइड कर देना है, फाइव से डिवाइड कर देना है। तो अगर आप फाइव से डिवाइड करेंगे तो इसका आंसर आएगा फिफ्टी सेवन पॉइंट सिक्स, ठीक है प्यारे बच्चों। तो प्यारे बच्चों देखो आंसर तो हमारा बिल्कुल सही आ रहा है अकॉर्डिंग टू दिस फार्मूला, लेकिन अगर, अ, जब ज़ीरो डिग्री Temperature हो तो फिर फार्मूले को थोड़ा सा हमने सेंसिबली देखना होगा। मैं आपको एक और इसका सेंसिबली फार्मूला बता देता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल आपने क्या करना है, जो हमारे पास सेल्सियस में Temperature है उसको आपने मल्टीप्लाई कर देना है नाइन ओवर फाइव से।
और फिर प्यारे बच्चों आपने प्लस करना है थर्टी टू के साथ। अब ठीक है, यही फॉर्मूले की मैंने एक और शक्ल बना दी आपको, देखें ना नाइन ओवर फाइव जो है वो इससे भी मल्टीप्लाई हो रहा है और इससे भी मल्टीप्लाई हो रहा है, तो मैंने इसको इससे मल्टीप्लाई करके फिर मैंने प्लस थर्टी टू कर दिया, ठीक है। तो अब देखें यहाँ पे क्या सिनेरियो हो रहा है कि जब ज़ीरो डिग्री Temperature होगा तो वो हम मल्टीप्लाई करेंगे नाइन से, नाइन ओवर फाइव से, ठीक है, और प्लस कर देंगे थर्टी टू के अंदर। और डेफिनेटली जब ज़ीरो को आप मल्टीप्लाई, डिग्री नहीं आएगा, ज़ीरो को जब मल्टीप्लाई करेंगे आप नाइन से तो आंसर क्या आएगा, ज़ीरो। तो ज़ीरो ओवर फाइव जो है वो भी क्या होगा, ज़ीरो होगा, क्योंकि ज़ीरो ओवर फाइव का आंसर तो ज़ीरो ही होना चाहिए। तो ज़ीरो को जब थर्टी टू में प्यारे बच्चों आप प्लस करेंगे तो आंसर क्या होगा, थर्टी टू होगा। तो आप कह सकते हैं कि आंसर क्या होगा, थर्टी टू डिग्री फ़ारेनहाइट। तो ये इसका सही आंसर होगा। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर हम इसका आंसर बी ऑप्शन लेंगे, थर्टी टू डिग्री फ़ारेनहाइट। उसके बाद अगला सवाल किया जा रहा है कि हमारे पास when a ten centimetre iron rod is heated to a high temperature. देखो प्यारे बच्चों मैं आपको ना एक कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ कि अगर हमारे पास ये रॉड है, ठीक है, ये रॉड है और ये इसकी मतलब लेंथ है, तो याद रखो कि हमेशा Temperature अगर आप दोगे ना इसको तो ये एक्सपैंड कर जाएगा। ये क्या कर जाएगा, एक्सपैंड कर जाएगा ये, ठीक है। तो क्या कर जाएगा ये, एक्सपैंड कर जाएगा।
एक्सपेंड,
तो आप देखो जब ये एक्सपैंड कर जाएगा तो फिर इट्स मीन दैट कि इसका वॉल्यूम थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा। एक्सपैंड का मतलब होता है फैलना, ठीक है। एक्सपैंड का क्या मतलब होता है, फैल जाता है ये।
फैलना,
तो लिहाजा देखो यहाँ पे और यहाँ पे साइज़ में फ़र्क आ गया ना। तो रॉड आप कोई भी लो, जब आप उसको Heat दोगे तो उसमें एक्सपेंशन होगी। क्या होगी उसमें?
एक्सपेंशन,
आपने कभी देखा हो कि जिस तरह ये अब तस्वीर है, इसमें क्या सिनेरियो है कि अभी बॉल इसके अंदर से गुजर गया है, लेकिन जब आपने ये वाला बॉल जो है, ये मेटल बॉल है, ये कोई प्लास्टिक का नहीं है, धात का बना हुआ है, तो इसको Heat करोगे ना जब, तो ये फूल जाएगा, बढ़ जाएगा, ज़रा Heat से बढ़ जाएगा, इसका साइज इंक्रीज कर जाएगा। अब वो क्या कर रहा है, उसके जो एक जो हमारे पास ये इसका एक सर्कल सा है, इसमें से ये गुजर पा रहा है, नहीं गुजर पा रहा। क्यों नहीं गुजर पा रहा है? क्योंकि ये हमने Heat करने से पहले तो गुजार लिया था, लेकिन जब हमने इसको Heat किया तो ये उसके बाद एक्सपेंशन हो गई इसकी, तो लिहाजा ये अब गुजर नहीं पा रहा, तो एक्सपेंशन हो जाती है। Heat करने से ना चीज़ें एक्सपेंड हो जाती हैं। जैसे अगर मैं आपको बात करूं, ये देखें आपने एक वेसल बनाई है, नीचे Temperature लगाया तो वेसल में पानी का लेवल इंक्रीज़ कर गया, क्या कहते हैं, पानी भी Heat से फैल जाता है, ठीक है। ये आप देखेंगे सर्दियों में जो कंक्रीट की जो होती है ना एक यू नो सड़क होती है या इस तरह की आपने टैलें शैलें देखी होंगी लगी हुई ना सड़कों पे, गलियों में, घरों में, सहनों में भी लगी होती हैं। तो ये गर्मियों में जो है ना एक दूसरे में फंसी हुई होती हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन सर्दियों में इनके अंदर गैप्स पैदा हो जाते हैं। तो वो गैप्स क्यों पैदा होते हैं, उसकी वजह क्या है? एक्सपेंशन है। यानी कि गर्मियों में एक्सपेंशन हो जाती है तो ये एक दूसरे के साथ फंस जाती हैं, लेकिन जब सर्दियाँ होती हैं तो ये एक दूसरे के साथ फंसती नहीं है, थोड़ी सी गैप्स निकल आते हैं इनमें ना, थोड़ी सी दरारें निकल आती हैं। रीज़न क्या होता है? क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट हो रही होती हैं, ये सुकड़ जाती हैं ना, थोड़ा सा अपना जो बॉडी का वॉल्यूम है वो कम कर लेती हैं। सर्दियों में बॉडी का वॉल्यूम कम हो जाता है, तो इसलिए कहते हैं कि जब आप सफ़र कर रहे होते हैं तो रात को सफ़र करें, क्योंकि ज़मीन का साइज़ छोटा होता है उस वक्त, आपका सफ़र जल्दी ख़त्म हो जाएगा। और दिन का सफ़र ना करें, क्योंकि दिन को ज़रा एक्सपेंशन होती है, हीट होती है ना, सूरज निकला हुआ होता है। तो ये भी कॉन्सेप्ट्स हैं। आपने ये रेलवे ट्रैक का कभी देखा हो कि गर्मियों में ना ये टेढ़ा टेढ़ा सा नज़र आता है? आपने रेलवे ट्रैक में देखा होगा कि थोड़ा सा ना उसमें वो गैप डाला होता है उन्होंने, काटी होती है ट्रैक और उसमें थोड़ा सा गैप होता है। मे बी आप कभी रेलवे ट्रैक जाओ और जाके इन चीज़ों को ऑब्जर्व करो। देखो ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये रेलवे ट्रैक में उन्होंने गैप डाला हुआ है ज़रा सा। क्यों डालते हैं गैप? ताकि जब गर्मी आए तो इस तरह ये जो मेटल है एक्सपैंड कर जाएगा, तो जब एक्सपैंड करेगा तो सारी ये जो पटरियाँ हैं क्या हो जाएंगी, टेढ़ी हो जाएंगी। तो आप तो नहीं चाहते ना कि आप इतना पैसा लगा के पटरियाँ टेढ़ी करवा लें और ट्रेन आपकी ऐसे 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 अजीब तरीके से घूम रही हो। जैसे ये हमारे पास दरिया है, अब हमने क्या रोलर्स लगा दिए नीचे ना मेटल की, हमारे पास ये सारी इसकी बॉडी है। तो देखें गैप्स रखे हुए हैं। ये गैप्स क्यों रखे हैं कि जब गर्मियाँ आएंगी इसने एक्सपैंड करना है पूरी ब्रिज ने, तो जब एक्सपैंड करेगी तो उसको रास्ता मिले, ताकि ये ना हो कि ब्रिज ही टेढ़ी हो जाए सारी। तो लिहाजा जब भी आप किसी चीज़ को प्यारे बच्चों हीट करते हैं तो क्या होती है, एक्सपेंशन होती है। मैं आपको बताना ये चाह रहा हूँ। तो प्यारे बच्चों इसी वजह से इसका आंसर जो है वो क्या लिया जाएगा, इट्स वॉल्यूम इंक्रीजेस, है ना। क्या यानी 10 सेंटीमीटर आयरन का रॉड लिया, उसको हीट किया हाई Temperature पे, तो क्या होना चाहिए, क्या उसका वॉल्यूम डिक्रीज होना चाहिए? Temperature तो देने से वॉल्यूम इंक्रीज होना चाहिए, उसका साइज बढ़ना चाहिए ना। डेंसिटी जो है वो सेम रहेगी नहीं, फ़र्क पड़ता है इसको भी। लिहाजा इट्स वॉल्यूम इंक्रीजेज सबसे सूटेबल आंसर इसका ये होगा, बी ऑप्शन। उसके बाद सवाल किया जा रहा है जी the average energy due to movement of molecules in a substance, तो उसको हम एवरेज काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। किसी भी पार्टिकल्स के अंदर ना हर पार्टिकल्स मूव कर रहे होते हैं, ये मेरी बात आप याद रखना। कोई भी पार्टिकल ऐसा नहीं है पूरी दुनिया में जो मूव ना कर रहा हो, तो लिहाजा हर पार्टिकल क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। तो लिहाजा जब हर पार्टिकल मूव कर रहा है तो फिर आप कहोगे कि द पार्टिकल्स आर मूविंग। देखो ना, ये उन्होंने तस्वीर दिखाई है, ये कोल्ड हालत में भी हल्की फुल्की मूवमेंट है और गर्म हालत में तो पार्टिकल्स एक दूसरे से दूर हो गए हैं और काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट दिखा रहे हैं।
तो लिहाजा आपने ये बात याद रखनी है कि पार्टिकल्स हर वक्त मूव कर रहे होते हैं प्यारे बच्चों। तो लिहाजा उनमें क्या होती है, पार्टिकल्स में काइनेटिक एनर्जी होती है। उनमें क्या होती है?
Energy.
Kinetic energy. C option is the right answer. प्यारे बच्चों एक और सवाल ये किया जा रहा है, the energy that transfers from one object to another due to the temperature difference. यानी कि अगर लेट्स से दैट ये दो बॉडीज़ हैं, ये ए बॉडी है और ये जो है दूसरी वाली बी बॉडी है, इसका Temperature जो है वो 25 डिग्री है और इसका Temperature जो है वो 50 डिग्री है, तो क्या फ़र्क है भाई? क्या ये बॉडी अपना Temperature इसको ट्रांसफ़र करेगी? और अगर ऐसा होगा तो क्या होगा? सवाल किया जा रहा है energy that transfer from one object to another, यानी एनर्जी जो है वो एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में जा रही है due to the temperature difference. इसको कहेंगे क्या? ठीक है, Temperature डिफरेंस की वजह से जो है अगर एनर्जी एक जगह दूसरी जगह जा रही है, that is basically the heat energy. प्यारे बच्चों क्या बोलोगे इसको?
Heat energy.
तो लिहाजा B option is the right answer for this. उसके बाद नौवां सवाल किया जा रहा है, the gaps are left after every few metres in a railway track. ये भी मैंने आपसे बात की थी कि रेलवे ट्रैक में गैप्स जो हैं वो रख दिए जाते हैं, so that they could not be detracked in summer due to expansion, है ना, यही वजह होती है ना, ताकि समर के अंदर डी ट्रैक ना हो जाए ट्रेन, यानी गिर ना जाए कहीं, गैप्स उससे लिए रखे जाते हैं ना। तो मेरे ख्याल में ए ऑप्शन ही सही लग रहा है। They can not be detracked winter, winter की तो बात नहीं है। They can not be detracked in summer due to contraction, contraction तो होती नहीं है, आपको पता है, एक्सपेंशन ही होती है गर्मी के बढ़ने से। They can not be detracked at night due to contraction, night में भी कंट्रैक्शन नहीं होती है, नाइट में तो definitely they can not be detracked at night due to contraction. तो कंट्रैक्शन में तो गैप्स बढ़ेंगे ना, तो गैप्स रखने का मकसद है कि जब एक्सपेंशन हो, तो लिहाजा A option is the right answer, A कोई टिक लगा लें आप। उसके बाद सवाल किया जा रहा है the rise of liquid in thermometer is due to, यानी कि थर्मोमीटर में जो आपको मैंने अभी दिखाया था बल्ब था थर्मोमीटर का, उसमें जो एक्सपेंशन हुई थी वो क्यों हुई थी? क्योंकि हीट जो है वो उसके अंदर जो लिक्विड था, ब्रोमीन, मरकरी या फिर अल्कोहल, वो जो लिक्विड्स थे वो क्या करते हैं, Temperature के बढ़ने से एक्सपैंड करते हैं। Temperature के बढ़ने से क्या कर जाते हैं, एक्सपैंड करते हैं। तो लिहाजा राइज क्यों आया थर्मोमीटर के अंदर? एक्सपेंशन की वजह से प्यारे बच्चों। C option is the right answer. अगला सवाल किया जा रहा है the contraction of the objects on cooling is due to, यानी कि जो ऑब्जेक्ट है उसके अंदर कंट्रैक्शन होती है। जिस तरह लेट्स से दैट ये मेरे पास रॉड है, ठीक है, और ये भी मेरे पास एक रॉड है। अब इसका रॉड का Temperature जो है वो 200 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है प्यारे बच्चों, और ये रॉड का Temperature जो है वो 100 डिग्री सेल्सियस है। तो मुझे बताओ किसका साइज़ ज़्यादा होगा? डेफिनेटली ऊपर वाले रॉड का, ए वाले रॉड का साइज़ जो है वो ज़्यादा होगा क्योंकि Temperature ज़्यादा है उस रॉड का।
तो लिहाजा the contraction of the object is cooling. अगर आप ऑब्जेक्ट को यानी हंड्रेड डिग्री पे कर दिया, कूल कर दिया ना आपने, टू हंड्रेड से हंड्रेड डिग्री पे कूल कर दिया, तो क्या हुआ है, द कंट्रैक्शन हुआ है इसके अंदर। क्या हुआ था कि जो टू हंड्रेड वाला ऑब्जेक्ट था वो उसका साइज़ ज़्यादा था एक्सपेंशन की वजह से, और जो नीचे वाला ऑब्जेक्ट है उसका साइज़ क्या हो गया है, कम हो गया है। किसकी वजह से, कंट्रैक्शन की वजह से। तो लिहाजा the contraction of the object on cooling is due to, क्यों ऐसा होता है, reduction in size of particle, है ना, यही वजह है कि साइज ऑफ पार्टिकल क्या हो जाते हैं, रिड्यूस हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। रिडक्शन का मतलब होता है कम होना, इंक्रीज तो होता नहीं है। Increase in the inter particle distance, decrease in the inter particle distance, हाँ ये भी एक वजह हो सकती है। पार्टिकल के साइज़ को कोई फ़र्क नहीं पड़ता होगा, लेकिन उनके दरमियान जो फासले होते हैं वो कम हो जाते हैं। जिस तरह ये तस्वीर भी जो है आपको आ, सही बता रही है कि ये Temperature ज़्यादा है और ये Temperature कम है, ये कोल्ड बॉडी है, ये हॉट बॉडी है। तो आप देखो जब हॉट बॉडी में Temperature ज़्यादा हुआ तो उसमें फासले क्या हो गए, ज़्यादा हो गए। पार्टिकल का साइज़ तो दोनों में सेम है, लेकिन उनके दरमियान जो फासले हैं उनमें फ़र्क आ गया है। तो लिहाजा D option is the right answer for this question प्यारे बच्चों। उसके बाद अगला सवाल है, an empty steel container is sealed and heated, which of the following properties of the gas is likely to increase. तो याद रखो अंदर जो प्रेशर है वो इंक्रीज कर जाएगा। अगर एक सील कंटेनर होगा उसके अंदर आपने जो है आ, उसको सील कर दिया, जिस तरह आपके पास एक कंटेनर है ना, हम कंटेनर बना लेते हैं, ये देखें आपके सामने मैंने एक कंटेनर बना लिया, ठीक है। इसको मैंने ऊपर से क्या कर दिया, सील कर दिया प्यारे बच्चों। तो जब मैंने सील कर दिया इसको ऊपर से, तो यानी अब गैस जो है वो बाहर नहीं जा सकती, तो लिहाजा अंदर डेफिनेटली आप Heat दे रहे हैं तो अंदर प्रेशर जो है वो बढ़ता चला जाएगा, प्रेशर इंक्रीज़ करता चला जाएगा। तो लिहाजा यहाँ पर आंसर क्या होगा, बी होगा। लिहाजा प्रेशर को टिक लगा लें। तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने बात की आपसे about the behaviour of the particles. हमारे चैप्टर का नाम था Heat and Temperature, यानी Heat और Temperature क्या होता है, जिसमें हमने बहुत सी बातें शेयर की आपसे mcqs के रिलेटेड, एंड आई होप कि आपको काफ़ी समझ में आ गई होंगी। तो आपने अब आंसर सही टिक लगाने जब भी लगाने। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, अगर आप टीचर हैं तो अपने स्टूडेंट्स के साथ शेयर कीजिएगा, व्हाट्सएप कर दीजिएगा उनको ये लिंक वीडियो का। और चैनल का ख्याल रखिएगा, इसको भी SUBSCRIBE करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक्स हैं उनको फॉलो करें। अल्लाह हाफ़िज़।